नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज के हमारे इस video me ham पढ़ रहे हैं कक्षा 12 के लिए हिंदी आरोह भाग 2 से कविता alok dhanva की patang, और इस कविता के हम आज करेंगे MCQs यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो alok dhanva की कविता patang के MCQs हम करने जा रहे हैं आज की इस video में। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो पहला प्रश्न है कि कविता में साइकिल को नई चमकीली क्यों कहा गया है? साइकिल को नई चमकीली साइकिल क्यों कहा गया है? प्रश्न का जवाब हमारे पास चार ऑप्शन है, उसमें से कोई एक राइट है। ऑप्शन एक है सूरज की तेज रोशनी के कारण, भादों के चले जाने के कारण, बादलों के छा जाने के कारण, या द है प्रातःकाल हो जाने के कारण। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है सूरज की तेज रोशनी के कारण। तो सूरज की तेज रोशनी के कारण साइकिल को नई चमकीली साइकिल कहा गया है। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 2 है कि कविता में कवि ने प्रातःकालीन लालिमा की तुलना किससे की है? प्रातःकालीन लालिमा की तुलना कविता में किससे हुई है? खरगोश की आंखों से, ऑप्शन नंबर 2 है चंद्रमा की चांदनी से, या फिर ऑप्शन नंबर 3 है दीपक की लौ से, और या फिर चौथा ऑप्शन है रक्त की लालिमा से। तो इसका राइट जवाब है खर-, खरगोश की आंखों से। खरगोश की आंखों के समान लालिमा जो है वो बताई गई है। तीसरा प्रश्न है पतंग कविता में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? तो पतंग कविता में वर्षा ऋतु का वर्णन किया गया है, या फिर शरद ऋतु का वर्णन किया गया है, या फिर शीत ऋतु का वर्णन है, या ग्रीष्म ऋतु का वर्णन किया गया है। तो इस प्रश्न का जवाब है कि पतंग कविता में शरद ऋतु का वर्णन कवि ने किया है। वर्षा ऋतु की समाप्ति के बाद कवि ने शरद ऋतु जो है वो बताई हुई है। और शुरुआती जो दो पंक्तियां हैं उसमें कवि कहता है कि भादो गया हुआ सवेरा, भाद्रपद महीना बीतने के बाद में वर्षा की जो तेज बौछारें हैं उसकी संभावना कम हो जाती है, और उसके बाद जैसे ही नया सवेरा होता है उस समय शरद ऋतु का आगमन माना गया है। चौथा प्रश्न है जोर जोर से में कौन सा अलंकार है? जोर जोर से जो शब्द है, पंक्ति है, इसमें कौन सा अलंकार प्रयुक्त हुआ है? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, श्लेष अलंकार, यमक अलंकार या अनुप्रास अलंकार। तो इसमें जो है पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। जोर जोर से यानी रिपीटेशन हो रहा है, उक्ति का पुनः जो है पुनः उक्ति कही जा रही है, इसलिए इसमें है पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार।
अगला प्रश्न है कि दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए पंक्ति में कौन सा बिंब है? पंक्ति में कौन सा बिंब है? दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए इसमें दृश्य बिंब है, इसमें श्रव्य बिंब है, या इसमें स्पर्श बिंब है, या फिर ग्राह्य बिंब है। तो इस पंक्ति में कि दिशाओं को मृदंग की तरह बजाना है ना, आवाज़ निकलती है, मृदंग को बजाने की बात हुई है, इसलिए इसमें श्रव्य बिंब का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः जो है, गिरकर बचने पर बच्चे कैसे हो जाते हैं? गिरकर बचने पर बच्चे निडर हो जाते हैं, डरपोक हो जाते हैं, आत्मविश्वास रहित हो जाते हैं या हतोत्साहित हो जाते हैं। बच्चे जब पतंग उड़ाते उड़ाते गिर जाते हैं और गिरने पर बच जाते हैं, यानी उन्हें चोट नहीं लगती है, तो गिरने पर बच्चे निडर हो जाते हैं, न कि डरपोक या फिर आत्मविश्वास रहित या फिर हतोत्साहित, बल्कि बच्चे जो है वो निडर हो जाते हैं। अगला प्रश्न है सात नंबर, जन्म से वे अपने साथ लाते हैं कपास। यहाँ पर वे शब्द बच्चों के लिए आया है कि बच्चे जन्म से ही कपास लाते हैं अपने साथ। कपास का मतलब यहाँ पर कोमलता से है, कपास के मुला कपास का जो मुलायमपन है उससे यहाँ पर कवि ने उन छोटे बच्चों की तुलना की है। तो पंक्ति में बच्चों की कौन सी विशेषता पर बल दिया गया है? उस उनकी कोमलता पर या फिर निर्मलता पर या फिर सहजता पर या कठोरता पर। तो इस पंक्ति का जवाब है कोमलता पर। छोटे बच्चों की यहाँ पर कोमलता की तुलना जो है कपास से की है कवि ने। अगला प्रश्न नंबर आठ है, सबसे तेज बौछारें गई, भादो गया सवेरा हुआ, पंक्ति में किस ऋतु के चले जाने की बात कही गई है? तो सबसे तेज बौछारें, जैसे ही भाद्रपद महीना समाप्त हो जाता है, तेज बौछारें समाप्त हो जाती है, तो कौन सी ऋतु जो है वो समाप्त मानी गई है? वर्षा ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, आषाढ़ ऋतु या फिर शरद ऋतु। तो यहाँ पर इस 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 भादो महीने के समाप्ति के साथ ही वर्षा ऋतु की समाप्ति जो है वो मानी गई है। यहाँ पर वर्षा ऋतु की समाप्ति की बात कवि ने कही है, वर्षा ऋतु के चले जाने की बात कवि ने यहाँ पर कही है। और इसी के साथ जो है शरद ऋतु की, शरद ऋतु के आगमन की बात भी होती है, यानी शरद ऋतु का आगमन हो जाता है जैसे ही हल्की हल्की ठंड पड़ना शुरू हो जाती है। आगे कवि कह रहा है, शरद आया पुलों को पार करते हुए, पंक्ति में कौन सा अलंकार निहित है? तो यहाँ पर आ, शरद को एक प्रकार से इसका मानवीकरण किया गया है, उसको बालक माना गया है शरद को, और पुलों को पार करते हुए वो आगे बढ़ता है, तो यहाँ पर मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है। ठीक है, शरद आया पुलों को पार करते हुए, शरद को यहाँ पर मानव की तरह माना गया है, इसलिए यहाँ पर मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है।
दसवां प्रश्न है, कविता में मृदंग की आवाज़ किसे कहा गया है? बच्चों की, बच्चों के जो पदचाप हैं उसको यहाँ पर मृदंग की तरह माना गया है, या फिर पत्तों की सरसराहट को, या फिर बिजली की गर्जना को, या घंटियों की आवाज़ को। तो इस पंक्ति में बच्चों के पदचाप की आवाज़ को मृदंग की आवाज़ माना गया है। ग्यारहवां प्रश्न है, पतंग कविता में पतंग के माध्यम से किस ओर संकेत किया गया है? तो पतंग कविता में इस पतंग के माध्यम से बाल सुलभ इच्छाओं की ओर संकेत है, या फिर बाल सुलभ क्रियाकलापों की ओर संकेत किया गया है, या बालकों की उमंग की ओर संकेत किया गया है, या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका जवाब है उपयुक्त सभी, क्योंकि इस पतंग कविता में पतंग कविता में पतंग के माध्यम से कवि ने बाल सुलभ इच्छाओं और उनकी उनके क्रियाकलापों और उनकी उमंग, उनके जोश और उनकी भावनाओं को यहाँ पर बताने का प्रयास कवि ने किया है, इसलिए इसका उत्तर रहेगा उपयुक्त सभी। बारहवां प्रश्न है, पतंग के लिए किन किन विशेषताओं का प्रयोग किया गया है? पतंग के लिए कवि ने पतंग कविता में कौन कौन सी विशेषताएं बताई है? दुनिया की सबसे हल्की चीज़, दुनिया की सबसे रंगीन चीज़, दुनिया का सबसे पतला कागज़ और दुनिया की सबसे पतली कमानी, या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका भी जवाब रहेगा उपयुक्त सभी, क्योंकि कवि ने पतंग कविता में पतंग की ये सभी विशेषताएं जो है वो बताई है। अगला प्रश्न देखेंगे हम, प्रश्न नंबर तेरह, भादों के समाप्त होने के बाद प्रकृति में कौन-कौन से परिवर्तन स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होते हैं? तो जैसे ही भादो महीना समाप्त हो जाता है उसके बाद आकाश एकदम मुलायम दिखता है, आकाश से बादलों का गायब, आकाश में बादलों का न घिरना, सवेरे के समय लालिमा का छा जाना, वातावरण में उमंग, उल्लास और खुशियों का छा जाना, या उपयुक्त सभी। सभी समाप्त हो जाती है, भाद्रपद महीना समाप्त हो जाता है और उसके बाद में जैसे ही आश्विन महीना शुरू होता है तो आकाश में बादल समाप्त हो जाते हैं, आकाश बिल्कुल साफ और चमकीला होता है। सुबह के समय आकाश में लालिमा छा जाती है, वातावरण में एक उमंग, उल्लास और खुशियां छा जाती है, इसलिए इसका जवाब रहेगा उपयुक्त सभी। चौदहवां प्रश्न है, पतंग कविता में शरद को क्या माना गया है? शरद को बालक माना गया है, शरद को साइकिल माना गया है, या फिर पतंग माना गया है, या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर इसका जवाब रहेगा कि पतंग कविता में पतंग को बालक के रूप में माना गया है, इसीलिए कहा गया है कि पुलों को पार करते हुए जो है वो शरद आगे बढ़ रहा है, नई चमकीली साइकिल को तेज चलाते हुए और घंटी जोर जोर से घंटी बजाते हुए, इशारों से बच्चों को बुलाते हुए पतंग उड़ाने के लिए। तो यहाँ पर जो शरद है, है ना, शरद का वर्णन कवि इस, इस, इस पतंग कविता में इस तरीके से कर रहा है, मतलब उसे एक बालक मानते हुए कवि जो है शरद ऋतु का वर्णन करता है।
अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, पतंग कविता में पतंग की तुलना किससे की है? पक्षियों से की है या फिर तितलियों से की है या मनुष्यों से की है या बच्चों से की है? तो पतंग कविता में कवि ने पतंग की तुलना तितलियों से की है, क्योंकि जिस तरीके से तितलियां भी रंग बिरंगी होती हैं, पतंगें भी रंग बिरंगी होती हैं। तितलियां भी हल्की होती हैं और आकाश में उड़ती हैं, पतंग भी हल्की होती हैं और आकाश में उड़ती हैं। तो इनकी सभी विशेषताएं पतंगों और तितलियों की एक जैसी होती हैं। सोलहवां प्रश्न है, खाली जगह को मृदंग की तरह बजाते हुए रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर इसमें आएगा कि दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए या हवाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए या पतंगों को मृदंग की तरह बजाते हुए या बालकों को मृदंग की तरह बजाते हुए। तो पंक्ति में दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए वर्णन किया गया है। ठीक है, दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, इस प्रकार इसका जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है सत्रहवां, खाली जगह को इतना मुलायम बनाते हुए रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए या फिर धरती को इतना मुलायम बनाते हुए या दुनिया को इतना मुलायम बनाते हुए या पतंगों को इतना मुलायम बनाते हुए। तो इसका आंसर है आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए। आकाश को शरद ऋतु में मुलायम माना गया है, इसीलिए इसीलिए दुनिया की सबसे हल्की चीज़ ऊपर उड़ सके, दुनिया की सबसे पतल दुनिया का सबसे पतला कागज उड़ सके, तो यहाँ पर आकाश को इतना मुलायम माना गया है शरद ऋतु में। अगला प्रश्न नंबर अठारह, पतंग कविता में लाल सवेरे की तुलना किससे की है? खरगोश की लाल आंखों से, कछुए की आंखों से, मछली की आंखों से आंखों से या फिर बालकों की आंखों से। तो इसका जवाब रहेगा कि पतंग कविता में सवेरे की तुलना खरगोश की लाल आंखों से की है। सर, सर्द के मौसम में और आश्विन मास में आकाश बिल्कुल साफ होता है और सुबह का जो आकाश होता है वो लालिमा से युक्त होता है, लालिमा से घिरा हुआ होता है, जिस तरीके से खरगोश की लाल आंखें होती है। प्रश्न नंबर अठारह, शरद आया को पार करते हुए रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो शरद किसको पार करते हुए आया है पंक्ति में, इसके लिए कौन सा शब्द यूज हुआ है? नदियों को पार करते हुए या पुलों को पार करते हुए, झरनों को पार करते हुए या पहाड़ों को पार करते हुए। तो यहाँ पर पंक्ति में ऑप्शन नंबर दो है कि शरद आया पुलों को पार करते हुए, अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए। तो इसका उत्तर रहेगा पुलों को पार करते हुए।
अगला प्रश्न देखते हैं, उन्नीसवां प्रश्न है कि दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज किसे कहा गया है? पतंग कविता में तितलियों को या फिर पतंगों को, बालकों को या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका जवाब है कि पतंग कविता में कवि ने पतंग को दुनिया की सबसे हल्की, दुनिया की सबसे रंगीन, दुनिया की सबसे पतले कागज़ की चीज़ और सबसे पतली कमाने की चीज़ बताया है पतंग को, इसलिए इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दो पतंगों को। अगला प्रश्न है खाली जगह को भी नरम बनाते हुए रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। किसको नरम बनाते हुए? छतों को नरम बनाते हुए या फिर दीवारों को नरम बनाते हुए, आंगन को नरम बनाते हुए या बालकों को नरम बनाते हुए। तो इस पंक्ति में छतों को नरम बनाते हुए का प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर हमने देखा था पहले एक और पंक्ति आई थी जिसमें आकाश को मुलायम बनाते हुए शब्द का प्रयोग हुआ था और छतों को नरम बनाने की बात यहाँ पर कवि ने करी है। तो, तो मिलते जुलते दो प्रश्न हैं, आकाश को मुलायम बनाते हुए और छतों को नरम बनाते हुए, ये दो अलग अलग पंक्तियां हैं, इसका ध्यान रखें। ऑब्जेक्टिव टाइप में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, MCQs में इस प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं। चलिए अगले आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है इक्कीसवां, आलोक धन्वा का एकमात्र काव्य संग्रह क्या है? तो आलोक धन्वा का एकमात्र काव्य संग्रह जो है उसका नाम है जनता का आदमी या भागी हुई लड़कियां, ब्रूनो की बेटियां या रोज दुनिया रोज बनती हैं। तो इसका उत्तर है दुनिया रोज बनती है, ये आलोक धन्वा साहब का एकमात्र काव्य संग्रह है। आगे बढ़ते हैं। वैसे मैं ये बता दूं कि ये सभी रचनाएं जो है वो आलोक धन्वा साहब की हैं। जनता का आदमी भी ये आलोक धन्वा साहब की रचना है, भागी हुई लड़कियां इनकी है और ब्रूनो की बेटियां भी इन्हीं की रचना है। इनके माध्यम से ब्रूनो की बेटियों से इन्हें सर्वाधिक प्रसिद्धि प्राप्त हुई थी, लेकिन दुनिया रोज बनती है ये इनका एकमात्र काव्य संग्रह है आलोक धन्वा साहब का। और इसी आलोक धन्वा के एकमात्र काव्य संग्रह दुनिया रोज बनती है से पतंग नामक कविता ली गई है और पतंग कविता का ये तीसरा भाग हम पढ़ रहे हैं। पतंग कविता किसकी रचना है? पतंग कविता आलोक धन्वा साहब की रचना है या फिर मुंशी प्रेमचंद जी की रचना है या फिर हरिवंश राय बच्चन साहब की रचना है या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पतंग कविता आलोक धन्वा साहब की रचना है और ये आलोक धन्वा के एकमात्र काव्य संग्रह दुनिया रोज बनती है कि एक लंबी कविता पतंग का तीसरा भाग है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अगला प्रश्न, पतंग कविता में वर्षा की तेज बौछारें कौन से महीने के बाद समाप्त हो जाती हैं? तो इसमें भादों के बाद या फिर आश्विन के बाद या फिर कार्तिक के बाद या फिर श्रावण के बाद। तो कौन से महीने के बाद पतंग कविता में, है ना, इस कवि की बात करते हैं, कविता में कवि ने कौन से महीने के बाद वर्षा की तेज बौछारों के समाप्त होने की बात कही है? तो इसका उत्तर है कि भादों के बाद, है ना, भादो गया वर्षा की तेज़ बौछारें उसी के साथ समाप्त मानी गई हैं। और इसी के साथ ये आज का हमारा जो MCQs वाला टॉपिक था ये कंप्लीट हुआ। इसी प्रकार के टॉपिक आपको रोज़ मिलते रहेंगे और साथ ही हम रोज़ाना आठ बजे लाइव क्लास भी करते हैं। तो यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करें और रोज़ाना आठ बजे लाइव क्लास में, शाम को आठ बजे लाइव क्लास में मिलें। Thank you. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। Thank you.